दोस्तों, आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है हेयर सॉल्यूशंस। इस सीरीज के अंदर हम अलग-अलग एपिसोड में बालों की अलग-अलग समस्याओं का समाधान ढूंढने की कोशिश करेंगे और आपके बालों की हर समस्या को कवर करने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, यदि आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, आज के वीडियो में मेरे साथ बने रहिए और समझिए वो पांच बातें जिन्हें जानकर आप अपने झड़ते हुए बालों को रोक पाएंगे। दोस्तों, सबसे पहली बात जो हमें ध्यान रखनी है वो है क्लियर योर स्कैल्प। आपको अपनी स्कैल्प को और बालों को बिल्कुल क्लियर रखना है, क्लीन रखना है, हाइजीन मेंटेन करनी है। जब हमारे बालों में डेंड्रफ आती है, फंगस आती है, डस्ट आती है, तो हमारे बाल ज़्यादा झड़ना शुरू हो जाते हैं। आप किसी भी अच्छे माइल्ड शैम्पू से, अगर वो हर्बल है तो बेहतर है, अपने बालों को नियमित रूप से साफ कीजिए। बालों को कैसे धोना है इसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, आप उन्हें रेफर कर सकते हैं। तो नियमित बालों की सफाई आपके बालों को स्वस्थ रखने में, आपके बालों को घना रखने में, आपके बालों को शाइनी रखने में आपके बहुत काम आएगी। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है वो है एड्रेस योर डाइट। अपने खान पान का ध्यान रखना है। जब बालों को पोषण मिलना कम हो जाता है, जब बालों को प्रॉपर मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन नहीं मिल पाता, तो बाल टेलोजन फेस में ज़्यादा चले जाते हैं, उनकी झड़ने की दर बढ़ जाती है। A T ratio, anagen telogen ratio 90-10 से बढ़ के 80-20 या 70-30 हो जाती है, जिससे बाल टेलोजन एफ्लुवियम स्टेट में चले जाते हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में झड़ते हैं। तो आपको दूसरा काम जो करना है वो है संतुलित भोजन लेना, जिसमें मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन भरपूर मात्रा में हो और इसके साथ-साथ कम से कम 6 से 7 गिलास पानी भी दिन में पीना। दोस्तों, तीसरी बात जो आपको झड़ते बालों के लिए ध्यान रखनी है वो है टेक एडिक्वेट स्लीप। जी हाँ दोस्तों, नींद का हमारे जीवन में हमारे स्वास्थ्य को लेकर बहुत बड़ा महत्व है और बाल भी इससे अछूते नहीं हैं। यदि आपकी नींद पूरी नहीं होती तो आपके बाल भी खराब होना शुरू हो जाते हैं, उनमें ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस आ जाता है, बालों को प्रॉपर पोषण नहीं मिल पाता, वो सुकटने लगते हैं, क्यूटिकल खराब हो जाती है, टेलोजन फेस में बाल ज़्यादा चले जाते हैं। तो इसलिए अच्छी नींद आपके बालों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 7 से 8 घंटे की साउंड स्लीप।
चौथी बात जो आपको झड़ते हुए बालों के लिए ध्यान रखनी है वो है मैनेज योर स्ट्रेस. जी हाँ दोस्तों, तनाव हमारे शरीर को कई तरह से बीमार कर सकता है, जिसमें ये बालों को भी बीमार कर सकता है, बालों को पतला कर सकता है, झड़ने का कारण बन सकता है। इसलिए यदि आप तनाव में हैं, स्ट्रेस में हैं, एंजाइटी में हैं या डिप्रेशन में हैं, तो उससे बाहर आने के लिए मेडिटेशन करिए और अच्छी तरह से इसे मैनेज करना सीखिए, क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य के साथ साथ आपके बालों को भी बीमार बना देगा। और दोस्तों, सबसे अंतिम बात, कंसल्ट ए trichologist. जी हाँ दोस्तों, सबसे अंतिम पांचवी बात, कंसल्ट ए trichologist. जब आपको सब कुछ करने के बाद भी आराम ना आए, तब आपको अपने trichologist, जो बालों के चिकित्सक होते हैं, उनके साथ संपर्क करना है। वो आपकी ट्राइकोस्कोपी भी कर सकते हैं, कुछ और अन्य इन्वेस्टिगेशन, ब्लड टेस्ट वगैरह भी लिख सकते हैं, जिससे बालों की एक्चुअल बीमारी तक पहुंचकर आपका वो इलाज कर पाएं। दवाइयों के साथ साथ पीआरपी या जीएफसी थेरेपी भी चल सकती है, एचआरपी थेरेपी भी आपको रेकमेंड कर जा एचआरपी थेरेपी भी आपको रेकमेंड करी जा सकती है। तो इस तरीके से यदि आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो तेजी से झड़ते बालों को जल्दी से कंट्रोल कर पाएंगे।